एक कोशिकीय जीवों में अलैंगिक जनन की विधियाँ। विभिन्न जीवों में जनन की विधि उनके शारीरिक अभिकल्प पर निर्भर करती है। इसमें नई पीढ़ी का सृजन एकल जीव द्वारा होता है। इसे अलैंगिक जनन कहते हैं। इस प्रकार के जनन में नर एवं स्त्री की आवश्यकता नहीं होती है। यह जनन वृद्धि की अनुकूल स्थितियों, प्रचुर भोजन एवं सामान्य तापमान में होता है। द्विविखंडन एक कोशिकीय जीवों में कोशिका विभाजन अथवा विखंडन द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति होती है। इस विधि में एक केंद्रक से दो केंद्रक बन जाते हैं और कोशिका द्रव्य के विभाजन के बाद एक जीव से दो जीव बन जाते हैं। जीवाणु, अमीबा, युग्लिना, पैरामीशियम आदि एक कोशिकीय जीव इस विधि द्वारा प्रजनन करते हैं। कुछ एक कोशिकीय जीवों में शारीरिक संरचना अधिक संगठित होती है, जैसे कालाजार के रोगाणु। लेस्मानिया में कोशिका के एक सिरे पर कोड़े के समान सूक्ष्म संरचना होती है। ऐसे जीवों में द्विखंडन एक निर्धारित तल से होता है। मलेरिया परजीवी के रोगाणु, प्लाज्मोडियम जैसे अन्य एक कोशिकीय जीव एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित हो जाते हैं, जिसे बहुविखंडन कहते हैं। बहुविखंडन अमीबा, स्पाइरोगायरा, रिक्सिया आदि सरल संरचना वाले बहुकोशिकीय जीवों में बहुखंडन द्वारा जनन होता है। अमीबा के तंतु कई छोटे छोटे भाग में खंडित हो जाते हैं। प्रत्येक खंडित भाग वृद्धि करके नया जीव बन जाता है। पुनरुद्भवन पूर्ण रूपेण विभेदित जीवों में अपने कायिक भाग से नए जीव के निर्माण की क्षमता होती है। यदि किसी कारणवश जीव क्षत विक्षत हो जाता है अथवा कुछ टुकड़ों में टूट जाता है तो इसके प्रत्येक टुकड़े वृद्धि कर नए जीव में विकसित हो जाते हैं। जैसे हाइड्रा तथा प्लेनेरिया जैसे सरल प्राणियों को यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण कर देता है। यह पुनरुद्भवन कहलाता है। पुनरुद्भवन विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा संपादित होता है। इन कोशिकाओं के क्रम प्रसरण के अनेक कोशिकाएँ बन जाती हैं। कोशिकाओं के इस समूह से परिवर्तन के दौरान विभिन्न प्रकार की कोशिकाएँ एवं उत्तक बनते हैं। यह परिवर्तन बहुत व्यवस्थित रूप एवं क्रम में होता है, जिसे परिवर्धन कहते हैं। परंतु पुनरुद्भवन जनन के समान नहीं है, क्योंकि प्रत्येक जीव के किसी भी भाग को काटकर सामान्यतः नया जीव उत्पन्न नहीं किया जा सकता।
मुक्कुलन। हाइड्रा एवं यीस्ट मुक्कुलन द्वारा जनन करते हैं। हाइड्रा पुनर्जनन की क्षमता वाली कोशिकाओं का उपयोग मुक्कुलन के लिए करता है। हाइड्रा में कोशिकाओं के नियमित विभाजन के कारण एक स्थान पर उभार विकसित हो जाता है। यह उभार यानी मुक्कुल वृद्धि करता हुआ नन्हे जीव में बदल जाता है। यह जनक से अलग होकर स्वतंत्र जीव यानी हाइड्रा बन जाता है। कायिका प्रवर्धन। ऐसे बहुत से पौधे हैं जिनकी जड़ें, तना तथा पत्तियाँ उपयुक्त परिस्थितियों में विकसित होकर नए पौधे उत्पन्न करते हैं। अधिकांश एकल पौधे इस क्षमता का उपयोग जनन की विधि के रूप में करते हैं। वर्तन, कमल अथवा रोपण जैसी कायिक प्रवर्धन की तकनीक का उपयोग कृषि में भी किया जाता है। गन्ना, गुलाब, अंगूर आदि इसके कुछ उदाहरण हैं। कायिक प्रवर्धन द्वारा उगाए गए पौधों में बीज द्वारा उगाए गए पौधों की अपेक्षा पुष्प एवं फल कम समय में लगने लगते हैं। यह पद्धति केला, संतरा, गुलाब एवं चमेली जैसे उन पौधों को उगाने के लिए उपयोगी है जो बीज उत्पन्न करने की क्षमता खो चुके हैं। कायिक प्रवर्धन का दूसरा लाभ यह है कि इस विधि से उत्पन्न सभी पौधे आनुवंशिक रूप से जनक पौधे के समान होते हैं। ब्रायोफिलम में पत्ती के किनारे से कुछ अपस्थानिक कलिकाएँ निकलती हैं। ये कलिकाएँ विकसित होकर मृदा में गिर जाती हैं तथा नए पौधों में विकसित हो जाती हैं। बीजाणु जनन। बीजाणु एक कोशिकीय गोलाकार या अंडाकार रचना है। ये बीजाणुधानी के अंदर बनते हैं, जैसे राइजोप्स, परंतु पेनिसिलियम में ये बीजाणुधानी के अंदर नहीं बनते हैं। इसमें ये बीजाणु धारक या कोनिडियोधारक पर लगे होते हैं। बीजाणु वृद्धि करके नए जीव उत्पन्न करते हैं। बीजाणु के चारों ओर एक मोटी भित्ति होती है, जो प्रतिकूल परिस्थितियों में उनकी रक्षा करती है। नम सतह के संपर्क में आने पर वह वृद्धि प्रारंभ कर नए जीव का निर्माण करता है। उत्तक संवर्धन। उत्तक संवर्धन तकनीक में पौधे के उत्तक अथवा उसकी कोशिकाओं को पौधे के शीर्ष भाग से पृथक कर नए पौधे उगाए जाते हैं। इन कोशिकाओं को कृत्रिम पोषक माध्यम में रखा जाता है, जिससे कोशिकाएँ विभाजित होकर अनेक कोशिकाओं का छोटा समूह बनाती हैं, जिसे कैलस कहते हैं। कैलस को वृद्धि एवं विभेदन के हार्मोन युक्त अन्य माध्यम में स्थानांतरित किया जाता है, जिससे नए नए पादप निकलते हैं। इन पादपों का स्थानांतरण मिट्टी में किया जाता है, जिससे वे वृद्धि कर विकसित पौधे बन जाते हैं।
उत्तक संवर्धन तकनीक द्वारा किसी एकल पौधे से अनेक पौधे संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में उत्पन्न किए जा सकते हैं। इस तकनीक का प्रयोग सामान्यतः सजावटी पौधों के संवर्धन में किया जाता है। लैंगिक जनन। इस प्रकार के जनन में नर जननांग एवं स्त्री जननांग की आवश्यकता होती है। अर्थात नई संतति उत्पन्न करने हेतु दो व्यष्टि की भागीदारी होती है। एकल कोशिका से दो संतति कोशिकाओं के बनने में डीएनए की प्रतिकृति बनना एवं कोशिकीय संगठन दोनों ही आवश्यक हैं। हम जानते हैं कि डीएनए प्रतिकृति की तकनीक पूर्णता यथार्थ नहीं है। परिणामी त्रुटियाँ जीव की समष्टि में विभिन्नता का स्रोत हैं। जीव की प्रत्येक व्यष्टि विभिन्नताओं द्वारा संरक्षित नहीं हो सकती, परंतु स्पीशीज की समष्टि में पाई जाने वाली विभिन्नता उस स्पीशीज के अस्तित्व को बनाए रखने में सहायक है। अतः जीवों में जनन की कोई ऐसी विधि अधिक सार्थक होगी जिसमें अधिक विभिन्नता उत्पन्न हो सके। जीवों के विशिष्ट अंगों में कुछ विशेष प्रकार की कोशिकाओं की परत होती है, जिनमें जीव का कायिक कोशिकाओं की अपेक्षा गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है तथा डीएनए की मात्रा भी आधी होती है। जब दो भिन्न जीवों की यह युग्मक कोशिकाएँ लैंगिक जनन में युग्मनज बनाती हैं तो संतति में गुणसूत्रों की संख्या एवं डीएनए की मात्रा पुनर्स्थापित हो जाती है। पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। आवृत्ति बीजी पौधों के जननांग पुष्प में अवस्थित होते हैं। बाह्य दल, दल, पुंकेसर एवं स्त्री केसर किसी पुष्प के विभिन्न भाग हैं। पुंकेसर एवं स्त्री केसर पुष्प के जनन भाग हैं, जिनमें जनन कोशिकाएँ होती हैं। बाह्य दल हरा होता है और प्रकाश संश्लेषण करता है। साथ ही बाह्य दल कलिका की अवस्था में पुष्प के अन्य भागों को सुरक्षा प्रदान करता है। पंखुड़ी रंगीन एवं आकर्षक होने के कारण यह परागण के लिए कीड़ों को आकर्षित करती है। साथ ही पंखुड़ी कलिका की अवस्था में पुमंग एवं जायांग को सुरक्षा प्रदान करती है। पुंकेसर पुष्प का नर जननांग है। स्त्री केसर पुष्प का स्त्री जननांग है। पुष्प के जननांग। जब पुष्प में पुंकेसर अथवा स्त्री केसर में से कोई एक जननांग उपस्थित होता है तो उस पुष्प को एकलिंगी कहते हैं, जैसे पपीता, तरबूज आदि। जब पुष्प में पुंकेसर एवं स्त्री केसर दोनों उपस्थित होते हैं तो उन्हें उभयलिंगी या द्विलिंगी पुष्प कहते हैं, जैसे सरसों, गुड़हल आदि।
पुंकेसर नर जननांग है जो पराग कण बनाते हैं। पराग कण सामान्यतः पीले रंग के तथा बहुत छोटे होते हैं। स्त्री केसर पुष्प के केंद्र में अव्यवस्थित होता है तथा यह पुष्प का मादा जननांग है। इसके तीन भाग होते हैं, अंडाशय, वर्तिका तथा वर्तिकाग्र। परिपक्व होने पर वर्तिकाग्र से चिपचिपा पदार्थ रिसावित होता है, जो पराग कणों के चिपकने एवं अंकुरण में सहायता करता है। अंडाशय फ्लास्क के समान रचना है। इसमें काफ़ी मात्रा में दानेदार बीजांड होते हैं। बीजांड एक वृंत से जुड़ा अंडाकार रचना है। जिस स्थान पर वृंत बीजांड से जुड़ता है, उसे हाइलम कहते हैं। बीजांड जिस उत्तक का बना होता है, उसे बीजांडकाय कहते हैं। बीजांड वृंत के निकट बीजांड द्वार होता है। यह एक छोटा सा छिद्र है। बीजांड द्वार के ठीक विपरीत वाला भाग चलाजा कहलाता है। बीजांड बाह्य आवरण तथा अंत आवरण से ढका रहता है। बीजांड के अंदर अंडाकार भ्रूण कोश होता है। भ्रूण कोश में बीजांड द्वार की ओर तीन कोशिकाएँ होती हैं, एक बड़ी अंड कोशिका तथा दो सहायक कोशिकाएँ। ठीक इसके विपरीत भाग में तीन प्रतिध्रुवी कोशिकाएँ होती हैं तथा बीच में एक कोशिका होती है जिसे द्वितीय केंद्रक कहते हैं। परागण। पराग कोश परिपक्व होने पर फट जाते हैं। फलस्वरूप परागकण बाहर आ जाते हैं। परागकणों को पुंकेसर से वर्तिकाग्र तक स्थानांतरण की आवश्यकता होती है। यदि परागकणों का स्थानांतरण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर होता है तो यह स्वपरागण कहलाता है। परंतु एक पुष्प के परागकण दूसरे पुष्प पर स्थानांतरित होते हैं तो उसे परपरागण कहते हैं। एक पुष्प से दूसरे पुष्प तक परागकणों का यह स्थानांतरण वायु, जल, कीड़ों अथवा प्राणी जैसे वाहकों द्वारा संपन्न होता है। परागकण में दो आवरण या चोल होते हैं। बाह्य चोल रुखड़ा होता है, जबकि अंतचोल चिकना होता है। अंतचोल में जनन छिद्र होते हैं। अंकुरण के समय अंतचोल नलिका के रूप में वृद्धि करता है। इसे पराग नलिका कहते हैं। परागकण का केंद्रक विभाजित होकर एक वर्धी केंद्रक तथा एक जनन केंद्रक बनाता है। जनन केंद्रक पुनः विभाजित होकर दो असमान नर युग्मक बनाता है। निषेचन। परागकरण के अंकुरण के बाद पराग नलिका वृत्तिका से होते हुए बीजांड द्वार से बीजांड में प्रवेश करता है। बीजांड में प्रवेश करने के बाद पराग नलिका का अग्रस्थ भाग घुल जाता है और दो नर युग्मकों में से एक अंड कोशिका से तथा एक द्वितीय केंद्रक से संयोग करता है।
इस प्रकार निषेचन की क्रिया पूरी हो जाती है। जनन कोशिकाओं के इस युग्मन अथवा निषेचन से युग्मनज बनता है, जिसमें नए पौधे के विकसित होने की क्षमता होती है। निषेचन के पश्चात युग्मनज में अनेक विभाजन होते हैं तथा बीजांड में भ्रूण विकसित होता है। बीजांड से एक कठोर आवरण विकसित होता है तथा यह बीज में परिवर्तित हो जाता है। अंडाशय तीव्रता से वृद्धि करता है तथा परिपक्व होकर फल बनता है। इस अंतराल में बाहर दल, पंखुड़ी, पुंकेसर, वर्तिका एवं वर्तिकाग्र प्राय मुरझाकर गिर जाते हैं। परंतु सोलेनेसी कुल के पौधों जैसे टमाटर, बैंगन, मिर्च आदि में बाह्य दल फल के साथ चिपके रहते हैं। अब यहाँ एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बीजों के बनने से पौधों का क्या लाभ है? इस प्रश्न का उत्तर आप इस तरह दे सकते हैं। बीज में भावी पौधा अथवा भ्रूण होता है, जो उचित वातावरण में नवोद्भिद में विकसित हो जाता है। इस प्रक्रम को अंकुरण कहते हैं। बीजों द्वारा ही बड़ी संख्या में पौधे उत्पन्न होते हैं एवं ये हमारे खाद्यान्न के रूप में काम में उपयोगी हैं। मानव में लैंगिक जनन। मानव में लैंगिक जनन होता है। आयु के साथ साथ हमारे शरीर में कुछ परिवर्तन होते हैं। हमारी लंबाई एवं भार बढ़ जाता है। दूध के दांत गिर जाते हैं तथा नए दांत निकल आते हैं। इन सभी परिवर्तनों को एक सामान्य प्रक्रम वृद्धि में समूहबद्ध कर सकते हैं, जिसमें शारीरिक वृद्धि होती है। परंतु किशोरावस्था के प्रारंभिक वर्षों में कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं जिससे शारीरिक सौष्ठव ही बदल जाता है। शारीरिक अनुपात बदलता है, नए लक्षण आते हैं तथा संवेदना में भी परिवर्तन आते हैं। शिशु अवस्था में बाहर जननांग के आधार पर पुरुष एवं स्त्री जाति में अंतर बताया जा सकता है। लेकिन ज्यों-ज्यों आयु बढ़ती जाती है, बालक एवं बालिकाओं में द्वितीयक लैंगिक लक्षण दिखाई पड़ते हैं। इस अवस्था को यौवनारंभ कहते हैं। पुरुषों में यह आयु 12 से 16 वर्ष तक तथा स्त्रियों में 11 से 13 वर्ष की होती है। पुरुषों में यौवनारंभ के निम्नलिखित लक्षण हैं। नंबर एक, दाढ़ी एवं मूंछ का उगना। नंबर दो, कंठ का फूटना। नंबर तीन, मांसपेशियों में उभार आना। नंबर चार, कांख एवं जांघों पर बालों का उगना। नंबर पाँच, पैर, हाथ एवं चेहरे पर महीन रोमों का आना। नंबर छह, विपरीत लिंगों के प्रति अधिक सजग होना।
नंबर सात, दिवास्पन अथवा रात्रि में शिशन का उधर्व हो जाना। स्त्रियों में यौवनारंभ के निम्नलिखित लक्षण हैं। नंबर एक, स्तनों की वृद्धि। नंबर दो, नितंबों का उभरना। नंबर तीन, ध्वनि का बदल जाना। नंबर चार, कांख एवं जांघों पर बालों का उगना। नंबर पाँच, स्तनाग्र की त्वचा का रंग गहरा होना। नंबर छह, लड़कियों में रजोधर्म का प्रारंभ होना। मनुष्यों में जनन तंत्र। मनुष्यों में नर एवं स्त्री युग्मक बनाने वाले अंग को सम्मिलित रूप से जनन ग्रंथि कहते हैं। मुख्य जनन ग्रंथि के अतिरिक्त कुछ सहायक लैंगिक अंग होते हैं जो जनन क्रिया में सहायता करते हैं। नर जनन तंत्र। जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं को निषेचन के स्थान तक पहुँचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर जनन तंत्र बनाते हैं। मनुष्यों में नर जननांग निम्नलिखित हैं। नंबर एक, वृषण। यह उदर गुहा के बाहर एवं शिशन के ठीक नीचे वृषण कोश में स्थित होते हैं। इनकी संख्या एक जोड़ी होती है। नर जनन कोशिका अथवा शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। शुक्राणु उत्पादन के नियंत्रण के अतिरिक्त टेस्टोस्टेरोन लड़कों में यौवन अवस्था के लक्षणों का नियंत्रण करता है। पोषी कोशिकाएँ शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करती हैं। वृषण में बने शुक्राणु अधिवर्षण में संचित होते हैं। नंबर दो, अधिवृषण। यह एक लंबी एवं कुंडलित नलिका है जो वृषण के पिछले भाग से जुड़ी होती है। यह नलिका ऊपर की ओर बढ़कर शुक्रवाहिका बनती है। अधिवृषण में शुक्राणु संचित रहता है। नंबर तीन, शुक्रवाहिका। यह एक संकीर्ण नलिका है जिसकी भित्ति मांसल तथा संकुचनशील होती है। यह नलिका अधिवृषण के निचले भाग से निकलकर मूत्र नलिका को घेरते हुए मूत्र मार्ग में मिल जाती है। उत्पादित शुक्राणुओं का मोचन शुक्र वाहिनियों द्वारा होता है। नंबर चार, शुक्राशय। यह एक जोड़ी कुंडलित नली है जो पुरस्थ ग्रंथियों के ऊपर पाया जाता है। दोनों ओर के शुक्राशय मिलकर स्खलनीय वाहिनी का निर्माण करते हैं। शुक्राशय की ग्रंथिल भित्ति द्वारा शुक्राशय द्रव रिसावित होता है। शुक्राणु के साथ इस द्रव के मिलने से वीर्य बनता है। नंबर पाँच, मूत्र मार्ग। यह एक लंबी नली है जिसमें स्खलन नलियाँ, पुरस्थ नलिकाएँ तथा काउपर नलिकाएँ खुलती हैं। मूत्र मार्ग शिशिन के मध्य स्थित होता है। इससे होकर मूत्र एवं वीर्य दोनों बाहर निकलते हैं।
नंबर छह, शिशन। यह एक बेलनाकार, मांसल एवं स्पंजी मैथुन अंग है। इसकी पेशियाँ विशिष्ट प्रकार की होती हैं तथा इसमें अत्यधिक रक्त आपूर्ति होती है, जिससे इसमें कठोरता आती है। शिशन के अंदर से ही मूत्र मार्ग गुजरता है। शिशन की सहायता से वीर्य योनि के भीतर पहुँचता है। सहायक ग्रंथियाँ। इनमें पुरस्थ एवं काउपर ग्रंथियाँ उल्लेखनीय हैं। नंबर एक, पुरस्थ ग्रंथि। यह द्विपालित होती है। इसमें कई नलिकाएँ निकलती हैं जो मूत्र मार्ग में खुलती हैं। यह ग्रंथि एक द्रव रिसावित करती है जिसे पुरस्थ द्रव कहते हैं। यह क्षारीय होता है जिससे पुरुष मूत्र मार्ग एवं स्त्री की योनि में अम्लीयता निष्प्रभावित होती है। नंबर दो, काउपर ग्रंथि। पुरस्थ ग्रंथि के ठीक पीछे एक जोड़ी काउपर ग्रंथि होती है। इनकी नलियाँ भी मूत्र मार्ग में ही खुलती हैं। पुरस्थ ग्रंथि के रिसाव के समान कार्य करने के अतिरिक्त इसका रिसाव स्नेहक या चिकनाई का कार्य करता है। शुक्र एवं शुक्राणु। शुक्र क्षारीय, गाढ़ा एवं चिपचिपा गंध युक्त तरल है जिसमें शुक्राणु गतिशील रहते हैं। एक बार में तीन से पाँच मिलीलीटर शुक्र स्खलित होता है, जिसमें क्रमशः 20 से 60 करोड़ तक शुक्राणु होते हैं। एक शुक्राणु लगभग एक मिलीलीटर का बीसवां भाग लंबा होता है। यह शीर्ष, मध्य भाग एवं पूंछ में विभक्त रहता है। ग्रीवा में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या अधिक होती है। मादा जनन तंत्र। मादा जनन तंत्र न केवल अंडाणुओं को उत्पन्न करता है, बल्कि उनका ग्रहण, निषेचन, भ्रूण प्रवर्धन एवं भ्रूण पोषण का भी कार्य करता है। मादा जनन तंत्र के निम्नलिखित अंग हैं। नंबर एक, अंडाशय। इसकी संख्या एक जोड़ी होती है। दोनों अंडाशय श्रोणी गुहा के दाएँ एवं बाएँ स्थित रहते हैं। इसकी आकृति अंडाकार होती है। यह चार सेंटीमीटर लंबा होता है। अंडाशय का बाहर स्तर भ्रूणीय उपकला का बना होता है, जबकि शेष भाग संयोजी उत्तक से निर्मित होता है। अंडाणुओं का प्रवर्धन पुट्टिका में होता है। परिपक्वता के बाद अंडाणु अंडाशय से बाहर आ जाते हैं। लड़की के जन्म के समय ही अंडाशय में हज़ारों अपरिपक्व अंडे होते हैं। यौवनारंभ में इनमें से कुछ परिपक्व होने लगते हैं। दो में से एक अंडाशय द्वारा प्रत्येक माह एक अंडा परिपक्व होता है। नंबर दो, डिंब नलिका। इसकी संख्या भी एक जोड़ी होती है। दोनों डिंब नलिका का खुला हुआ ऊपरी सिरा अंडाशय के समीप होता है। खुले सिरे की रचना कीप के समान होती है। डिंब नलिका की लंबाई 10 सेंटीमीटर होती है।
दोनों डिंब नलिकाएँ नाशपाती के समान मांसल रचना है, जो गर्भाशय में मिलती हैं। डिंब नलिका के अंदर का स्तर पक्षमाभीय उपकला से निर्मित होता है। अंडाशय से विमुक्त अंडाणु कीप समान संरचना द्वारा पकड़ लिया जाता है और यह डिंब नलिका द्वारा गर्भाशय में पहुँच जाता है। नंबर तीन, गर्भाशय। थैली के समान यह रचना श्रोणी गुहा के मूत्राशय और मलाशय के बीच स्थित होती है। यह 7.5 सेंटीमीटर लंबा और 5 सेंटीमीटर चौड़ा होता है, लेकिन भ्रूण प्रवर्धन की विभिन्न अवस्थाओं में इसके अंदर का स्थान बदलता है। यह स्थान 200 गुना तक बढ़ सकता है। गर्भाशय में तीन छिद्र होते हैं। दो छिद्र डिंब नलिका के खुलने के कारण तथा तीसरा छिद्र नीचे के संकीर्ण भाग गर्भाशय ग्रीवा की ओर होता है, जो योनि में खुलता है। गर्भाशय के अंदर का स्तर गर्भाशय अंत स्तर कहलाता है। गर्भाशय का मुख्य कार्य निषेचित अंडाणुओं को भ्रूण प्रवर्धन के लिए स्थान एवं पोषण प्रदान करना है। नंबर पाँच, योनि। यह नली समान रचना मैथुन अंग है। इसके समीपस्थ सामने मूत्र मार्ग का छिद्र और पीछे मल द्वार खुलता है। नंबर पाँच, भग। यह योनि के बाहर बाह्य जननेंद्रिय के रूप में होता है। इसके तीन भाग होते हैं। वृहत भगोकोष्ठ, लघु बहुकोष्ठ तथा भगशेफ। दोनों बहुकोष्ठों की संख्या एक एक जोड़ी होती है और ओठ समान होते हैं। वृहत भगुकोष्ठ बालयुक्त और लघु बहुकोष्ठ बालहीन होता है। भगशेफ उत्थानशील अंग है। यह पुरुषों के शिशन के तुल्य रूप है। लैंगिक संबंध के समय यह उद्दीपन प्रदान करता अंडोत्सर्ग एवं आर्तव चक्र। अंडाशय द्वारा अंडाणु की विभुक्ति को अंडोत्सर्ग कहते हैं। अंडाशय द्वारा नर से शुक्राणु को ग्रहण करने के लिए गर्भाशय तैयार होता है। इस क्रिया में गर्भाशय के अंदर का स्तर भित्ति से अलग होकर शरीर से बाहर निकल जाता है और पुनः नया स्तर बनता है। इस क्रिया को ऋतुरिसाव कहते हैं। अंडोत्सर्ग ऋतुरिसाव के 10 से 12 दिनों के बाद होता है। चौदहवें दिन अंडाणु डिंब नलिका होकर गर्भाशय में पहुँचता है और दो दिनों तक वह शुक्राणु से संलग्न की प्रतीक्षा करता है। लेकिन किसी कारणवश प्रतीक्षित अंडाणु का शुक्राणु से संलग्न नहीं होने पर अंडाणु का विघटन आरंभ हो जाता है। 28वें दिन यह गर्भाशय के अंत स्तर के साथ शरीर से बाहर निकल जाता है। अंडोत्सर्ग के बाद पुट्टिका पीले रंग की हो जाती है, जिसे पित्तपिंड कहते हैं। इससे प्रोजेस्टेरोन एवं रिलैक्सिन नामक हार्मोन रिसावित होते हैं। ये सारी क्रियाएँ एक चक्र में तथा एक निश्चित क्रम में पूरी होती हैं, जिसे गर्भाशय चक्र या ऋतुरिसाव चक्र कहते हैं।
निषेचन। डिंब नलिका में अंडाणु एवं शुक्राणु के संपर्क के बाद दोनों का संलग्न होता है, जिसे निषेचन कहते हैं। निषेचन के फलस्वरूप युग्मनज बनता है। इसके बाद पीत पिंड से प्रोजेस्टेरोन का रिसाव आरंभ हो जाता है। यह हार्मोन गर्भाशय के अंत स्तर में वृद्धि तथा मोटाई प्रदान करने में सहायक है। युग्मनज में बार बार समसूत्री विभाजन होने एवं प्रवर्धन होने से भ्रूण बनता है। अपरा निर्माण एवं भ्रूण पोषण। भ्रूण कई झिल्लियों से घिरा रहता है। सबसे बाहरी झिल्ली जरायु कहलाती है। इससे उंगली समान प्रवर्ध निकलते हैं, जिन्हें अंकुर कहते हैं। ये गर्भाशय भित्ति तथा उसकी वाहिनियों से चिपके रहते हैं। संपर्क क्षेत्र को अपरा कहते हैं। भ्रूण अपरा से एक डोरी समान रचना से जुड़ा रहता है, जिसे नाभिनाल कहते हैं। भ्रूण का पोषण एवं इसका श्वसन और भ्रूण के उत्सर्जी पदार्थ का माँ के रक्त में विसर्जन नाभिनाल द्वारा ही होता है। भ्रूण को माँ के रुधिर से ही पोषण मिलता है। जनन स्वास्थ्य। लैंगिक परिपक्वता एक क्रमिक प्रक्रम है तथा यह उस समय होता है जब शारीरिक वृद्धि भी होती रहती है। अतः किसी सीमा तक लैंगिक परिपक्वता का अर्थ यह नहीं है कि शरीर अथवा मस्तिष्क जनन क्रिया अथवा गर्भधारण योग्य हो गए हैं। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हम यह निर्णय किस प्रकार ले सकते हैं कि शरीर एवं मस्तिष्क इस मुख्य उत्तरदायित्व के योग्य हो गया है। यौन क्रियाओं के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभाव के विषय में भी हमें सोचना चाहिए। पिछली कक्षा में हम पढ़ चुके हैं कि रोगों का संचरण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में अनेकों प्रकार से हो सकता है, क्योंकि यौन क्रिया में प्रगाढ़ शारीरिक संबंध स्थापित होते हैं, अतः इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं कि अनेक रोगों का लैंगिक संचरण भी हो सकता है। इसमें जीवाणु जनित जैसे गोनेरिया तथा सिफिलिस एवं वायरस संक्रमण जैसे मस्सा तथा एचआईवी एड्स शामिल हैं। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि लैंगिक क्रियाओं के दौरान क्या इन रोगों के संचरण का निरोध संभव है? यांत्रिक अवरोध के तरीके। शिशन के लिए आवरण अथवा कंडोम के प्रयोग से इनमें से अनेक रोगों के संचरण का कुछ सीमा तक निरोध संभव है। यौन क्रिया द्वारा गर्भधारण की संभावना सदा ही बनी रहती है। गर्भधारण की अवस्था में स्त्री के शरीर एवं भावनाओं की मांग एवं आपूर्ति बढ़ जाती है एवं यदि वह इसके लिए तैयार नहीं है तो इसका उसके स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता है।
अतः गर्भ धारण रोकने के अनेक तरीके खोजे गए हैं। यह गर्भरोधी तरीके अनेक प्रकार के हो सकते हैं। एक तरीका यांत्रिक अवरोध का है, जिससे शुक्राणु अंड कोशिका तक ना पहुँच सकें। मैथुन पूर्व शिशन को ढकने वाले कंडोम अथवा योनि में रखने वाली अनेक युक्तियों का उपयोग किया जा सकता है। गर्भधारण रोकने के लिए कुछ अन्य युक्तियाँ, जैसे लूप अथवा कॉपर टी को गर्भाशय में स्थापित करके भी किया जा सकता है, परंतु गर्भाशय के उत्तेजन से भी कुछ विपरीत प्रभाव हो सकते हैं। रासायनिक अवरोध के तरीके। दूसरा तरीका शरीर में हार्मोन संतुलन के परिवर्तन का है, जिससे अंडे का मोचन नहीं होता, अतः निषेचन नहीं हो सकता। ये दवाएँ सामान्यतः गोली के रूप में ली जाती हैं, परंतु ये हार्मोन संतुलन को परिवर्तित करती हैं, अतः कुछ विपरीत प्रभाव भी हो सकते हैं। पुरुष नसबंदी। यदि पुरुष की शुक्र वाहिकाओं को अवरुद्ध कर दिया जाए तो शुक्राणुओं का स्थानांतरण रुक जाएगा। शल्य क्रिया तकनीक द्वारा इस प्रकार के अवरोध उत्पन्न किए जा सकते हैं। यद्यपि शल्य तकनीक भविष्य के लिए पूर्णतः सुरक्षित है, परंतु असावधानी पूर्वक की गई शल्य क्रिया से संक्रमण अथवा दूसरी समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। शल्य क्रिया द्वारा अनचाहे गर्भ को हटाया भी जा सकता है। इस तकनीक का दुरुपयोग उन लोगों द्वारा किया जा सकता है जो किसी विशेष लिंग का बच्चा नहीं चाहते। स्त्री नसबंदी। यदि स्त्री की अंडवाहिनी अथवा फिलोपियन नलिका को अवरुद्ध कर दिया जाए तो अंडा गर्भाशय तक नहीं पहुँच सकेगा। इस अवस्था में निषेचन नहीं हो पाएगा। शल्य क्रिया तकनीक द्वारा इस प्रकार के अवरोध उत्पन्न किए जा सकते हैं। शल्य क्रिया द्वारा अनचाहे गर्भ को हटाया भी जा सकता है। इस प्रकार का गैर कानूनी कार्य अधिकतर मादा गर्भ के चयनात्मक गर्भपात हेतु किया जा रहा है। एक स्वस्थ समाज के लिए मादा नर लिंग अनुपात बनाए रखना आवश्यक है। हालाँकि हमारे देश में भ्रूण लिंग निर्धारण एक कानूनी अपराध है, फिर भी हमारे समाज की कुछ इकाइयों में मादा भ्रूण की निर्मम हत्या के कारण हमारे देश में मादा शिशु लिंग अनुपात तीव्रता से घट रहा है, जो चिंता का विषय है।